तेवियों और सज्जनों आज हमारे पीस एक ऐसे दख्ती बदा रही है जो चंबल गिरों के नक्सलवादी सर्गना तरह तेजा भाई तो आईए उनके जीवन भारे में जानते हैं बड़े मां प्रकाली चंबल में ऐसा क्या है कि सभी नक्सलवादी जीरों जो है वहीं से अपने करियर की शुरुआत करते हैं जै बद्रकाली, चंबल में पुपूल है, तालती है, और है वहाँ गर्माहट, और यह विशेज चंबल में ही पाई जाती है, वह है गापा गप, यह गापा गप क्या है हजरा, इस बार प्रकाश डाल सकते हैं, जी गापा गप एक बिशेज प्रकार की तक्नीक होती, यह जो है नकसलवादी क्यों बनें, इसके पीछे कोई बड़ी वजया है? जी इसके पीछे आप क्या सकते हैं, बड़ी वजया है, बापुप समय की है, हम पच्छा साथ में बहते हैं, अब बापु जी से पाईसा गानें, जी आमको पाईसा दे जी जे जे जे, और उमको आज आजिशें गाली दे जा, पाँषें, इसके बाध दे जे जाज दे बाभी पाउजिन अपर ओंदार उसके बाद क्या थे, हमेरी से अध्यून्ट काता है जे पाईसा बाइस की आजिए हम की हाया दो पाईसा में खाया है, इसके बाधें हमाजआ जे —— खॉआ प्छहिवार सब तबा, सारे, सारे तबा, कोई एक भी नहीं ठोड़ा, एक भी नहीं ठोड़ा, एक भी नहीं पूरा होगी, तब 20 साल तक लोग वहाँ श्रीमित खाता, काफी उगर विचार के लगते हैं, और तक को लोग सा कहता, इतला गोली मारेंगे, सब्सर रंका छेदा हो जाएगा, जीवन में आगे क्या करेंगे, हम यह पूछ रहे हैं, जीवन में कुछ नहीं करना है, जितने नेतान हुपी रोग हैं, अपको मार के खतम कर देना, उस चंबल में जाके गापा गाप करना है, अच्छा फिर गापा गाप करना है, जीजी, काफी उच्जल विचार हैं आपक काली मा के करपा से कोई भी डगाइटी करने गाएं, कौनों भी डगाइटी, जो छूट गाईटी हम सब डगाइटी हम पूरा करके हां है, जीजी, तब आगे का क्या प्लान है, हलो, अभी, मनोजन बैंग मुटता है, अच्छा अच्छा, ठीक ठीक, आर, I'm coming, I'm coming, I'm coming, अर किलाएं, और आइस्क्रीम तो जरूर किलाएं, आइस्क्रीम अनिवार है, धन्यवाद क्यामरावें के साथ, तंकेत रस्तोगी,